देश में शंभू सिंह को बोलने की आज़ादी है, नीरज पटेल को बोलने की आज़ादी है, भीम आर्मी को बोलने की आज़ादी है, प्रशांत बौद्ध को बोलने की आज़ादी है, तो आकाश सिंह की आवाज़ कोई नहीं दबा सकता है। साथियों, प्रयागराज के कुंभ मेले में जैसे ही मैंने बौद्ध शिविर की तस्वीर दिखाई तो दूसरी तरफ़ बौद्धिस्ट गैंग हाथ धोकर मेरे पीछे पड़ गई। उस वीडियो को सोशल मीडिया पर अब तक तकरीबन 10 मिलियन लोगों ने देखा है और वो 10 मिलियन लोग लगातार सवाल खड़ा कर रहे हैं कि आखिर सनातनी मेले में, हिंदुओं के मेले में बौद्ध शिविर का क्या काम है। और आलम यह है कि ये बौद्धिस्ट गैंग, ये धर्मांतरण गैंग लगातार मुझे मैसेजेस के द्वारा, फ़ोन कॉल्स के द्वारा, हज़ारों फ़ोन कॉल्स और हज़ारों मैसेजेस आ रहे हैं जिसमें मुझे धमकी दी जा रही है कि अपनी आवाज़ बंद कर दो, इस तरह की वीडियोस बनाना बंद कर दो। मैं उन तमाम तथाकथित नकारात्मक लोगों से पूछना चाहता हूं कि नेशनल दस्तक का जब शंभू सिंह ग्राउंड पर उतरकर दलित बनाम सवर्ण की बातें करता है, जब राम को काल्पनिक बताता है, हिंदू धर्म पर सवाल उठाता है, तब आपका जमीर कहाँ मर जाता है? जब नेशनल जनमत वाला नीरज पटेल वाहियात बातें करता है, हिंदू देवी देवताओं के ऊपर अभद्र टिप्पणी करता है, तब आपका जमीर कहाँ मर जाता है? जब प्रशांत बौद्ध बागेश्वर धाम सरकार की खिलाफत में उल्टा सीधा वीडियोस बनाता है, आए दिन उन्हें गाली देता है, उसका घर केवल बागेश्वर धाम सरकार के वीडियोस के दम पे चल रहा है, तो फिर आपका जमीर कहाँ मर जाता है? आपको बोलने की आज़ादी है, आप हिंदू धर्म पे कुछ भी बोल सकते हैं, श्री राम को काल्पनिक बता सकते हैं, हिंदू देवी देवताओं को गाली दे सकते हैं। और मैंने बस इतना पूछा कि भैया इस बौद्ध शिविर में दान पेटी क्यों रखा गया है? आप हिंदुओं को रोज गरिया रहे हैं कि मंदिर में दान पेटी पुजारी रख के पैसा वसूल रहा है, तो आखिर बौद्ध शिविर में दान पेटी क्यों रखी गई? तो वहां पे जो व्यक्ति थे वो मेरे ऊपर झल्ला पड़े और जवाब नहीं दे रहे थे। वो कह रहे थे कि कुंभ के मेले को डॉक्टर हर्षवर्धन ने लगाया है, जब बौद्धिस्ट मेला हुआ करता था, हिंदुओं ने इसे हड़प लिया। अरे भैया थोड़ा ज्ञान बढ़ाओ। मैं उन भाई साहब से कहना चाहता हूं जो मेरे पास सुबह से फोन करवा रहे हैं और वीडियो डिलीट करने की बात कर रहे हैं, मैं वीडियो तो डिलीट नहीं करने वाला हूं। अगर इस देश में शंभू सिंह को बोलने की आज़ादी है, नीरज पटेल को बोलने की आज़ादी है, भीम आर्मी को बोलने की आज़ादी है, प्रशांत बौद्ध को बोलने की आज़ादी है, तो आकाश सिंह की आवाज़ कोई नहीं दबा सकता है। ये वही बौद्धिस्ट गैंग है जो दिल्ली में हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करा रही थी। ये वही बौद्धिस्ट गैंग है जो लखनऊ में हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करा रही थी। ये वही बौद्धिस्ट गैंग है जो पांच बोरी चावल देके हिंदुओं को, हमारे दलित भाइयों को बरगला रही है और हिंदू धर्म से उन्हें विमुख कर रही है। ये वही बौद्धिस्ट गैंग है जो लगातार आए दिन हमारे भगवान, हमारे आराध्य श्री राम पर सवाल उठाते रहते हैं। ये वही राजरतन अंबेडकर की टीम है जिसने ग्यारह हजार हिंदुओं को दिल्ली में सामूहिक तौर पर बौद्ध बनाया और उनसे उन्हें शपथ दिलवाई कि मैं ब्रह्मा, विष्णु, महेश को नहीं मानता। अरे नहीं मानते तो नहीं मानते, तुम तो अपने बाप को भी नहीं मानते, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन सनातनी मेले में, हिंदू मेले में जब मुझे बौद्ध शिविर दिखाई दिया, दान पेटी दिखाई दी, तो मैं गया वहां पे, मैंने सवाल किया वहां पे, और वो आदमी हिंदुओं को चोर उचक्का बोल रहा था। वीडियो मेरे पास पड़ा है। वो आदमी हिंदुओं को चोर उचक्का बोल रहा था, वो आदमी भारत को गाली दे रहा था, वो आदमी हमारे देश को गाली दे रहा था। इसलिए मैंने वहां पर सवाल किया और मैं आप लोगों से वादा कर रहा हूं कि वो वीडियो किसी भी हालत पर डिलीट नहीं होगा।